हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान के काफ़ी महत्वपूर्ण 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे और ये जो 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और इसका पीडीएफ हम आपको बिल्कुल फ्री में देंगे और लास्ट में हम आपको बताएंगे कि इसका पीडीएफ आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। तो ये असम राज्य में स्थित है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि सुंदरवन किस राज्य में स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि सुंदरवन किस राज्य में स्थित है। तो सुंदरवन पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और सुंदरवन में बाघ पाया जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। और भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? तो बाघ है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि सौर ऊर्जा निम्न में से किस प्रकार की ऊर्जा है। यहाँ पे आपको बताना है कि सौर ऊर्जा निम्न में से किस प्रकार की ऊर्जा है। तो ये नवीकरणीय ऊर्जा है, ये कभी खत्म नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है यह आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी। तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दिया था, इसे आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी को गुरुदेव किसने कहा था, तो महात्मा गांधी जी ने कहा था, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि चौरी चौरा वर्तमान में किस राज्य में स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि चौरी चौरा वर्तमान में किस राज्य में स्थित है। तो ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर।
छह नंबर प्रश्न है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ, तो 1916 में हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन मानव जनित आपदा है? इसमें से आपको बताना है कि कौन मानव जनित आपदा है। तो ए ऑप्शन है सांप्रदायिक दंगा, तो सांप्रदायिक दंगा कौन करता है? मानव करता है, तो सांप्रदायिक दंगा मानव जनित आपदा हुआ। आतंकवाद मानव फैलाता है, तो आतंकवाद मानव जनित आपदा हुआ। और रेल दुर्घटना किसके कारण से होता है? तो मानव के कारण से हुआ होता है, तो यहाँ पे रेल दुर्घटना भी मानव जनित आपदा हुआ, यानी इनमें से सभी मानव जनित आपदा है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि रूसो कहाँ के दार्शनिक था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि रूसो कहाँ का दार्शनिक था, तो रूसो फ्रांस का दार्शनिक था। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि भारत में संविधान सभा का गठन कब हुआ? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में संविधान सभा का गठन कब हुआ, तो 1946 में हुआ। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? तो जो ब्रिटेन है इस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और भारत में बहुदलीय व्यवस्था है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि कृषि क्षेत्र में कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है? यहाँ पे आपको बताना है कि कृषि क्षेत्र में कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है, तो कृषि क्षेत्र में छिपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी सेवा गैर सरकारी है? इसमें से आपको बताना है कि कौन सी सेवा गैर सरकारी है यानी प्राइवेट है। तो जो मॉल सेवा होता है ये गैर सरकारी होता है, प्राइवेट होता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि बैलाडीला खान से कौन सा खनिज निकाला जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि बैलाडीला खान से कौन सा खनिज निकाला जाता है, तो लौह अयस्क निकाला जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर।
चौदह नंबर प्रश्न है कि हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था? यहाँ पे आपको बताना है कि हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था। तो ये क्रांतिकारी और धार्मिक दोनों प्रकृति का था। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि चावल के उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? यहाँ पे आपको बताना है कि चावल के उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है। तो दूसरा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और किस देश का पहला स्थान है? तो चीन का पहला स्थान है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि विश्व में अधिक फलों और सब्जियों का उत्पादन किस देश में होता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व में अधिक फलों और सब्जियों का उत्पादन किस देश में होता है? तो अपने देश भारत में होता है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि दूध के उत्पादन में लाई गई क्रांति कौन सी है? यहाँ पे आपको बताना है कि दूध के उत्पादन में लाई गई क्रांति कौन सी है। तो श्वेत क्रांति है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि नागार्जुन परियोजना किस नदी पर स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि नागार्जुन परियोजना किस नदी पर स्थित है। तो ये कृष्णा नदी पर स्थित है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि सुनामी किस स्थान पर आता है? यहाँ पे आपको बताना है कि सुनामी किस स्थान पर आता है। तो सुनामी समुद्र में आता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जापान में सबसे अधिक सुनामी आता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि टैक्सोल का उपयोग किसमें किया जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि टैक्सोल का उपयोग किसमें किया जाता है। तो कैंसर के इलाज में किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और टैक्सोल किससे प्राप्त होता है? तो पेड़ पौधों से प्राप्त होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ है। तो जो जलोढ़ मिट्टी होती है ये सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी होती है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर।
बाईस नंबर प्रश्न है कि एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कहाँ स्थित है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कहाँ स्थित है, तो तारापुर में स्थित है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और तारापुर कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि एक टन इस्पात बनाने में कितने मैग्नीज का उपयोग होता है? तो एक टन इस्पात बनाने में 10 केजी मैग्नीज का उपयोग होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि गोंडवाना समूह में किसका निर्माण हुआ था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि गोंडवाना समूह में किसका निर्माण हुआ था, तो कोयले का निर्माण हुआ था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कोयला किस राज्य में सबसे अधिक पाया जाता है? तो झारखंड राज्य में पाया जाता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि रेल वर्कशॉप कहाँ स्थित है, तो रेल वर्कशॉप जमालपुर में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि खाद कारखाना कहाँ स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि खाद कारखाना कहाँ स्थित है, तो खाद कारखाना बरौनी में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि भूकंप की तीव्रता किससे मापा जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि भूकंप की तीव्रता किससे मापा जाता है, तो रिएक्टर स्केल से मापा जाता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि भोपाल गैस त्रासदी किस प्रकार की आपदा थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भोपाल गैस त्रासदी किस प्रकार की आपदा थी, तो ये मानव जनित आपदा थी। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और भोपाल गैस कांड में किस गैस का रिसाव हुआ था, तो मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव हुआ था, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अनुसार भारतवर्ष को घोषित किया गया है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय संविधान के अनुसार भारतवर्ष को घोषित किया गया है, तो धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि भारतीय संविधान द्वारा मान्य राष्ट्रीय भाषाओं की संख्या कितनी है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय संविधान द्वारा मान्य राष्ट्रीय भाषाओं की संख्या कितनी है, तो 22 है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? यहाँ पे आपको बताना है कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई, तो राजस्थान से हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि ताड़ी विरोधी आंदोलन किस राज्य से शुरू किया गया? यहाँ पे आपको बताना है कि ताड़ी विरोधी आंदोलन किस राज्य से शुरू किया गया, तो ये आंध्र प्रदेश से शुरू किया गया। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत में दल बदल कानून किस वर्ष लागू किया गया? यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में दल बदल कानून किस वर्ष लागू किया गया, तो 1985 में लागू किया गया। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय कम है? यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय कम है, तो शिवहर जिला का प्रति व्यक्ति आय कम है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और पटना जिला का प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि मेटरनिक कौन था? यहाँ पे आपको बताना है कि मेटरनिक कौन था, तो जो मेटरनिक था ये ऑस्ट्रिया का चांसलर था। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि यूरोप का मरीज किस देश को कहते हैं? तो यूरोप का मरीज किस देश को कहते हैं? तो तुर्की को कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि शेयर बाजार का नियामक संस्था, इसमें से आपको बताना है कि शेयर बाजार की नियामक संस्था कौन है, तो सेबी है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है? यहाँ पे आपको बताना है कि नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है, तो प्रधानमंत्री होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और नीति आयोग का स्थापना कब हुआ, तो 2015 में हुआ, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि जीडीपी का विस्तृत रूप लिखें। यहाँ पे आपको जीडीपी का पूरा नाम लिखना है, तो जीडीपी का पूरा नाम क्या होता है, तो ग्रोस डोमेस्टिकल प्रोडक्ट होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर।
चालीस नंबर प्रश्न है कि एटीएम का विस्तृत रूप है। यहाँ पे आपको एटीएम का पूरा नाम बताना है तो एटीएम का पूरा नाम होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि दीर्घकालीन ऋण कौन प्रदान करता है। यहाँ पे आपको बताना है कि दीर्घकालीन ऋण कौन प्रदान करता है तो भूमि विकास बैंक करता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न है कि कोयला कितने प्रकार के होते हैं तो कोयला चार प्रकार के होते हैं। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और सबसे अच्छा कोयला एंथ्रोसाइड होता है और सबसे खराब पीट कोयला होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि नरेगा एक कार्यक्रम है, तो नरेगा एक राष्ट्रीय स्तर का कार्यक्रम है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और नरेगा में ग्रामीण मजदूरों को साल में कम से कम सौ दिनों का रोजगार मिलता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर प्रश्न है कि हॉलमार्क किस पर होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि हॉलमार्क किस पर होता है, तो हॉलमार्क सोने के आभूषणों पर होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि रूस की मुद्रा है, तो रूस की मुद्रा क्या है, तो रूबल है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया, तो हंटर समिति का गठन किया। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखी थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखी थी, तो महात्मा गांधी जी ने लिखा था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना कब हुआ, तो अठारह सौ पचासी में हुआ, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि पूर्ण स्वराज की मांग कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया, तो पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में किया गया। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी किस पत्रिका का संपादन किए थे। यहाँ पे आपको बताना है कि महात्मा गांधी किस पत्रिका का संपादन किए थे। तो यंग इंडिया का संपादन किए थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्यावन नंबर। इक्यावन नंबर प्रश्न है कि बिहार में राजमार्ग दो किस नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में राजमार्ग दो किस नाम से प्रसिद्ध है। तो शेरशाह सूरी मार्ग से प्रसिद्ध है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बावन नंबर। बावन नंबर प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन को मनाया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन को मनाया जाता है। तो ये पाँच जून को मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरपन नंबर। तिरपन नंबर प्रश्न है कि पीतल बनाया जाता है तो पीतल किससे बनाया जाता है? तो ये तांबा और जिंक से बनाया जाता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो पीतल होता है ये मिश्र धातु होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौवन नंबर। चौवन नंबर प्रश्न है कि जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है। तो ये गुजरात राज्य में स्थित है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पचपन नंबर। पचपन नंबर प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में कोयले का अधिक उत्पादन होता है? तो भारत के किस राज्य में कोयले का अधिक उत्पादन होता है? तो झारखंड राज्य में होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छप्पन नंबर। छप्पन नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन रबी फसल है? इसमें से आपको बताना है कि कौन रबी फसल है। तो जो गेहूं होता है ये रबी फसल होता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और चावल खरीफ फसल होता है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न संतावन नंबर। संतावन नंबर प्रश्न है कि धर्म को राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, यह किसने कहा? तो धर्म को राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता है, ये महात्मा गांधी जी ने कहा है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अंठावन नंबर। अंठावन नंबर प्रश्न है कि पटना नगर निगम के प्रधान को कहा जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि पटना नगर निगम के प्रधान को क्या कहा जाता है। तो महापौर कहा जाता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
और महापौर का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो पाँच वर्षों का होता है। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनसठ नंबर। उनसठ नंबर प्रश्न है कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो जयप्रकाश नारायण जी ने किया। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न साठ नंबर। साठ नंबर प्रश्न है कि वर्तमान में नेपाल की शासन प्रणाली क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि वर्तमान में नेपाल की शासन प्रणाली क्या है। तो लोकतंत्र है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकसठ नंबर। इकसठ नंबर प्रश्न है कि बिहार में पंचायती राज संस्थाएं हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में जो पंचायती राज संस्थाएं हैं ये कितनी स्तरीय हैं? तो ये तीन स्तरीय हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बासठ नंबर। बासठ नंबर प्रश्न है कि क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिमाण है। यहाँ पे आपको बताना है कि क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिमाण है, तो अलगाववाद है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरसठ नंबर। तिरसठ नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र के मार्ग की सबसे बड़ी बाधा क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र के मार्ग की सबसे बड़ी बाधा क्या है, तो अशिक्षा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौसठ नंबर। चौसठ नंबर प्रश्न है कि भारतीय लोकतंत्र के कितने अंग हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय लोकतंत्र के कितने अंग हैं, तो तीन अंग है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंसठ नंबर। पैंसठ नंबर प्रश्न है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? यहाँ पे आपको बताना है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियासठ नंबर। छियासठ नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र की उपलब्धियों में सबसे अधिक सहायक क्या है, तो विकास है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सड़सठ नंबर। सड़सठ नंबर प्रश्न है कि राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? यहाँ पे आपको बताना है कि राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी, तो ब्रिटेन में पड़ी। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़सठ नंबर।
अड़सठ नंबर प्रश्न है कि राजनीतिक दल का आशय है। यहाँ पे आपको बताना है कि राजनीतिक दल का आशय किससे है, तो व्यक्तियों के समूहों से है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर। उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि कृषि कार्य में महिलाओं की भागीदारी है। यहाँ पे आपको बताना है कि कृषि कार्य में महिलाओं की भागीदारी कितनी है, तो 40 प्रतिशत है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्तर नंबर। सत्तर नंबर प्रश्न है कि पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम किस राज्य में लागू किया गया, तो ये राजस्थान में लागू किया गया। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकहत्तर नंबर। इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि स्वप्नदर्शी समाज का संस्थापक कौन था। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वप्नदर्शी समाज का संस्थापक कौन था, तो ओवन था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बहत्तर नंबर। बहत्तर नंबर प्रश्न है कि किसे समाजवादियों का बाइबिल कहा जाता है, तो दास कैपिटल को समाजवादियों का बाइबिल कहा जाता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिहत्तर नंबर। तिहत्तर नंबर प्रश्न है कि भूमि, शांति और रोटी ये तीन नारे किसने दिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि भूमि, शांति और रोटी ये तीन नारे किसने दिए, तो लेनिन ने दिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौहत्तर नंबर। चौहत्तर नंबर प्रश्न है कि अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था। यहाँ पे आपको बताना है कि अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था, तो अप्रैल थीसिस लेनिन ने तैयार किया था। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचहत्तर नंबर। पचहत्तर नंबर प्रश्न है कि चेका क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि चेका क्या है, तो चेका पुलिस दस्ता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर। छिहत्तर नंबर प्रश्न है कि साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था, तो रूस में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सतहत्तर नंबर। सतहत्तर नंबर प्रश्न है कि लाल सेना का गठन किसने किया था, तो लाल सेना का गठन ट्रॉट्स्की ने किया था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठहत्तर नंबर। अठहत्तर नंबर प्रश्न है कि जनेवा समझौता कब हुआ। यहाँ पे आपको बताना है कि जनेवा समझौता कब हुआ, तो जनेवा समझौता उन्नीस में हुआ। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनासी नंबर। उनासी नंबर प्रश्न है कि हिंद चीन क्षेत्र में कौन सा देश नहीं आता था? तो हिंद चीन क्षेत्र में जो चीन देश था ये नहीं आता था। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न अस्सी नंबर। अस्सी नंबर प्रश्न है कि अंकोर वाट का मंदिर किस हिंदू देवता को समर्पित है? तो अंकोर वाट का मंदिर जो है ये भगवान ये विष्णु को समर्पित है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण अस्सी ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता चुके हैं। तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो जो जैसे हम बताएंगे आपको पीडीएफ डाउनलोड करने का डाउनलोड कर लीजिएगा और उसके बाद इसको इसमें से जो भी प्रश्न याद ना हो उसे आप लोग याद कर लीजिएगा। और ये रहा आपके लिए होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि काली मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त होता है। ए ऑप्शन है कपास के लिए, बी ऑप्शन है लीची के लिए, सी ऑप्शन है गेहूं के लिए, डी ऑप्शन है बाजरा के लिए। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आइए अब हम बताते हैं कि इसका पीडीएफ आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। तो सिंपल अपना क्रोम आपको खोल लेना है, सभी के फोन में होता है क्रोम। सर्च बॉक्स में आपको लिख लेना है बस ask class. तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए एस के और फिर C L A double S. यहाँ पे हम ask class लिख देंगे जो चैनल का नाम है, और यहाँ पे सर्च कर देंगे। तो जैसे ही हम यहाँ पे सर्च करेंगे, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ मिल गया ask class. इसी पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। और जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग यहाँ से टेस्ट लगा सकते हैं, यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है matric class tenth question bank. तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन बैंक है, यहाँ से आप लोग विज्ञान का क्वेश्चन बैंक पढ़ सकते हैं। सभी साल का 2011 से लेके 2021 तक का क्वेश्चन बैंक है। तो यहाँ पे हम साइंस का क्वेश्चन बैंक ओपन करके आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए 2016 तक अपडेट है, कल तक यहाँ पे 2021 तक का अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे 2011 का क्वेश्चन बैंक पढ़ सकते हैं, यहाँ पे 2016 का द्वितीय पाली का क्वेश्चन बैंक पढ़ सकते हैं। यहाँ पे हम ओपन करके दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये ओपन हो चुका है, खुल चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए पूरा यहाँ पे 2016 में यहाँ पे 20 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया था और यहाँ पे पूरा 20 यहाँ पे क्वेश्चन बैंक है और यहाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं और यहाँ से इसका आंसर भी देख सकते हैं। तो आप लोग का रिवीजन काफ़ी अच्छी तरीके से होगा, यहाँ से आप लोग रिवीजन कर सकते हैं। और अब आइए हम आपको यहाँ पे अब बताते हैं जो डेली न्यूज होता है वो आपको देखना काफ़ी ज़रूरी है। और यहाँ देखिए Bihar board class tenth solution, यहाँ से आप लोग सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव पढ़ सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पे है, यहाँ पे देखिए जो लेटेस्ट अपडेट है, जो लेटेस्ट न्यूज निकलता है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अभी स्कॉलरशिप का फॉर्म निकला है तो यहाँ से आप लोग भर सकते हैं। बिहार बोर्ड का जो नया गाइडलाइन जारी हुआ है वो यहाँ से आप लोग जान सकते हैं। और यहाँ से बिहार बोर्ड का मॉडल पेपर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं सभी विषयों का।
और यहाँ से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और बोर्ड एग्जाम 2022 में यहाँ से क्वेश्चन आएगा, सभी स्टूडेंट जल्दी देखो, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे पूरा, आप लोग जब वेबसाइट पे आइए तो पूरा वेबसाइट पे आप लोग विजिट कीजिए, सब चीज़ देखिए, सब चीज़ आप लोगों के लिए ही है। और यहाँ पे देखिए पीडीएफ आपको कैसे डाउनलोड करना है, जैसे यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे सभी विषयों का पीडीएफ आ जाएगा। और यहीं से आपको क्या करना है कि ऊपर में अभी अपलोड नहीं किए हैं, जस्ट दो मिनट के अंदर हम यहाँ पे अपलोड कर देंगे, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे लिखा होगा सामाजिक विज्ञान का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड होगा। और आज का यहाँ पे डेट डाला होगा सत्रह तारीख, तो यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लोग अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.